इस क्राफ्ट को बनाने के लिए सबसे पहले हमें कॉटन का क्लोथ लगेगा, जो हमने ये लिया हुआ है forty five C M to forty, माने स्क्वायर पीस लिया हुआ है। इसमें कई तरह के क्लोथ लेके आप इसको कर सकते हैं, बट हमने स्क्वायर वाला पीस लिया है। अब इसको हम फोल्ड करेंगे इस तरीके। पहले हमने इसको ट्रायंगल में फोल्ड किया, इसके बाद एक पीस और निकाला, देन इस तरीके से हमने फोल्ड किया। अब हमारा जो ये पीस बचा वहाँ पे हमने कट मारा और सर्कल बना लिया, जिससे कि कोई भी फ्लावर पॉट में हम नीचे से उसमें होल रहे, इसलिए हमने ऐसा कर लिया है। इसमें हम वाइट सीमेंट, ब्लैक सीमेंट दोनों का यूज़ कर सकते हैं। अभी हम ये ग्रे वाली सीमेंट का यूज़ कर रहे हैं, जो सिंपल सीमेंट आती है। और हमने इस तरीके से इसका बेस बना के रखा हुआ है। उसके ऊपर पॉलीथीन चढ़ा दी है, नीचे न्यूज़पेपर और पॉलीथीन दोनों बिछा के रखेंगे, जिससे कि जहाँ पर हम इसका यूज़ कर रहे हैं वहाँ पर ख़राब ना हो। तो हमने नीचे यहाँ पॉलीथीन बिछाई हुई है। पॉट पे भी हमने पॉलीथीन लगा के रखी हुई है, जिससे कि हमारा पॉट ख़राब ना हो। इसमें कपड़े को डिप करेंगे और हम इसके ऊपर रखेंगे और इसको थोड़ा सा सूख जाने का, उसके बाद हम इसको शेप देना स्टार्ट करेंगे। इस तरीके से हम इसके फोल्ड बना रहे हैं कि जिससे एकदम क्लियर आ जाए। क्रीज बनाएंगे हम थोड़ा सा सूखने के बाद, क्योंकि गीले में बनाएंगे तो उसमें से सब गिर जाएगा, हाथ लगाएंगे तो हाथ से भी सीमेंट निकल जाएगा। इस तरीके से हमने फोल्ड, आप देख रहे होंगे एक तरफ बिना फोल्ड का है, एक तरफ फोल्ड वाला था। अभी हमने दोनों में क्रीज बना के रखी हुई है। इस तरीके से हमने क्रीज बनाई, थोड़ा सा सूखेगा फिर हम उसको थोड़ा सा क्रीज बना देंगे और हम इसको एक दिन के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर से फिर से एक कोट करेंगे, जिससे कि जहाँ हमारा सीमेंट निकल गया था वहाँ पर ये लग जाए। और हमने इसको पॉट को निकाल लिया। अब हम वापस सीमेंट का यूज़ करेंगे इसके अंदर, जहाँ पर फिनिशिंग नहीं है या बाहर फिनिशिंग नहीं है उसमें पूरे में फिनिशिंग करेंगे। अंदर भी सीमेंट डालेंगे, बाहर भी ब्रश की हेल्प से यूज़ करेंगे और इसको पूरा फिनिश हम कर देंगे। यहाँ हम वाइट सीमेंट का भी यूज़ कर सकते हैं। इस टाइप के अभी पॉट हम बना सकते हैं। देखिए कितने सुंदर पॉट लगते हैं। इसके ऊपर हम इसके ऊपर हम कलर करेंगे। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हम कलर्स कर सकते हैं। दो या तीन लेयर्स में बना सकते हैं।